खृती सानिन एक ऐसी आताकारा है चिन्होंने बहुत ही कम टाइम में दर्शकों के दिलों में जगा बना ली उनके मूवी से लेकर उनके परस्नल लाइफ तक उन्होंने कई बार सुर्खिया भी बटोरी लेकिन अपने इस बॉलिवूड जोनी में उनके कई कॉंट्रोवर्सी सामने आई तो आये डालते हैं उन फेमस कॉंट्रोवर्सी पर एक नजर जिराफ कॉंट्रोवर्सी बॉलिवुड स्टार्स अक्सर अपने अलग अंदास में फोटो शूट के लिए खुब सुर्ख्यों में रहते हैं वेल जहां कुछ लोगों को ये पसंद आता है तो वही कई बार सोशल मीडिया यूजर्स अपने इन स्टार्स को ट्रोल करते हैं ऐसा ही कुछ बॉलिवुड अक्ट्रेस कृती सानन के साथ हुआ कृती का एक फोटो शूट वाइरल हुआ था जिसकी वजह से कृती को ट्रोल किया गया था विवाद जाधा बढ़ने के बाद उस मामले पर कृती सानन ने चुपी तोड़ी और पूरे फोटो शूट को नकली करार दिया दरसल कृती ने एक मैगजीन के लिए फोटो शूट करवाया था पस फोटो शूट में कृती के पीछे जिराफ किसी चीज के साहरे उपर की ओद लटका हुआ था कृती के इस फोटो शूट की जैसे ही तस्वीर सामने आई तो लोगों ने एत्रुआज जताया इसके साथ ही जानवरों के लिए काम करने वारी संस्थाओं ने भी इस पर आपती जताय थी इस मामले पर कृती सैनन ने प्रतिक्रिया दी थी कृती ने कहा था ये एक साधारन फोटो शूट था जो कि लंडिन के एक होटेल में किया गया था डेकोरेशन इसी होटेल के वाइल लाइफ जोन में ही की गई थी तस्वीर में पीछे दिखाई दे रही चीजे नकली है मैं खुद भी जानवरों से प्यार करती हूँ वेल लेकिन कृती का ये फोटो शूट काफी सुर्ख्यों में था सुषान सिंग राजपूत और आक्ट्रिस कृती सैनन ने साथ में राप्ता मूवी की थी इसी दोरान उनके लिंक अप रूमर्स भी सामने आये थे दोनों अकसर डिनर आउटिंग्स पर भी स्पॉट हुआ करते थे लेकिन दोनों ने कभी इस बारे में बात नहीं की वही रिपोर्ट्स के मुताबिक सुषान की निधन पर चुपी साथने के लिए लोगों ने कृती को खरी खोटी तक सुना दी थी लेकिन इस पूरे मुद्धे पर कृती ने टाइमस ओफ इंडिया से बात कर इस बात पर चुपी तोड़ी कृती ने कहा था कि एक पॉइंट पर चारो और इतना शोर था कि मैं इसका हिस्सा नहीं बनना जाती थी ये बात एक ऐसे पॉइंट पर पहुच गया जहां लोगों ने सम्वेधन शील होना बंद कर दिया और चारो और बस नेगटिविटी थी मैं उस नेगटिविटी का हिस्सा नहीं बनना चाती थी मुझे पता था मैंने स्थिती के बारे में क्या महसूस किया और मैं उसे अपने पास रखना चाहती हूँ मुझे किसी भी चीज के बारे में किसी से बात करने के जरूरत महसूस नहीं हुई जो मैं महसूस कर रहे थी इसके अलावा आप क्या कहना चाहते हैं आप हमेशा सोशल मीडिया पर कह सकते हैं आप चिलाने के बज़य लिख कर अपने भावनाव को व्यक्त कर सकते हैं इतना ही नहीं सुशान सिंग राजपूर के निधन के बाद थिती ने अपने इंस्टेग्राम अकाउंट पर उनके सा कई तस्वीरे शेर की थी पानिपद कॉंट्रोवर्सी आशितोष गुवारिकर ने पानिपद के तीसरे यूद पर अधारित फिल्म पानिपद बनाई थी जिसमें अर्जुन कपूर, संजेदत और कृती सानन लीड रोल में नजर आय थे वेले के इन इस फिल्म पर काफी ब एक डायलोग पर कई लोगों ने और इपोर्टेड ली पेशवाई लोगों ने इस पर आपत्ती जताई थी प्रेजर में कृती सानन का एक डायलोग था जिसमें उन्होंने कहा था मैंने सुना है पेश्वा जब अकेले मुहिम पर जाते हैं तो एक मस्तानी साथ ले आते हैं पेश्वा के वन्स्चो का आरूप था कि मराठा इथियास से अंजान लोगों के बीच ये डायलोग पेश्वा की गलत छवी पेश करता है जिसके कारण इन स्टार्स को और फिल्म का विरोध किया गया था कृती एंग्री ओन मीडिया बॉलिवुड के दिगज अभिनेता दिलिप कुमार का बुद्वार साथ जुलाई 2020 को इंदकाल हो गया वो 98 यर्स के थे सास और उम्र संभन्दी परिशानी के चलते बीते दिनों उन्हें मुंबई के हिंदुजा स्पताल में भर्ती करवाया गया था इसके बात से उनके घर कई फिल्में सितारे साइराबानुजी को मिन्ने और दिलिप जी के अंतिम डर्शनी ने पहुचे बहुत से सितारों ने दिलिप कुमार के घर पहुचकर उन्हें शदधा जडी दी इस दौरान पेपिराजी ने कई सितारों की तस्वीरे और वीडियोस बनाए ऐसे में बॉलिवुड अभीनेत्री कृतिसानन ने दिलिप कुमार के अंतिम संसकार की तस्वीरे और वीडियो बनाने वाले रिपोर्ट्स पर गुस्सा निकाला उन्होंने सोशल मीडिया पर पोस्ट शेर कर कहा कि कि किसी का अंतिम संसकार एक नीजी आयोचन होता है मीडिया को इससे दूरी बना कर रखनी चाहिए उन्होंने लिखा कि पैपिराजी और मीडिया का किसी के अंतिम संसकार में आना जरूरी है अंतिम संसकार बहुत ही नीजी चीज होती है और मीडिया को ऐसे में सबने में आए लोगों को शांती से चीजे करनी दीनी चाहिए और ना कि उनके मूँ पर कैमरे का फ्लैश माना चाहिए इस दोरान के विडियो सोशल मीडिया पर देखना बहुत ही परिशान करने वाला होता है वो भी फोटोग्रोफर्स का बैंगराउंड में अराम से बाते सुनाई देने के साथ कृति सैनन ने पोस्ट में आगे लिखा मैं मीडिया से गुजारिश करना चाहूंगी कि अंतिम संसकार कवर ना किया करे और परिवार के साथ करीबी लोगों को प्राइवेसी दिया करे क्या अब अपने साथ हुई ऐसी चीजों को फ्लैश होते देख पाएंगे कुछ चीजे बदले प्रोफेशन से पहले इंसानियत रखे सोशल मीडिया पर क्रिती सैनन के इस पोस्ट की चर्चा खुब होने लगी अभिनेत्री क्रिती सैनन ने फिल्म मुबारका के रिलीज होने के कुछ दिन पहले ट्विटर पर एक वीडियो शेर किया था इस वीडियो में वो हवा हवा गाने में डांस करते हुए नजर आ रही थी लोगों ने क्रिती के इस वीडियो को काफ़े पसंद किया लेकिन इसके बाद हिट स्टोरी फिल्म के अभिनीत्री बहरवी गोस्वामी ने क्रिती पर बेहत अजीव टिपनी की बहरवी ने लिखा ये एक पागल औरत की तरह हरकती कर रही है ये अक्ट्रेस कैसे बन गई? कोई हैडलाइट नहीं, कोई बंपर नहीं कृलिज स्टोरेंट्स इससे बहतर दिखते हैं कृती ने उनके उपर की गए स्टिपनी का करारा जवाब भी दिया था कृती से एक प्रेस कॉन्फरेंस में बहरवी के स्टिपनी के बारे में पूछा गया तो उन्होंने पहले कहा बहरवी गोस्वामी कौन है? कृती ने बाद में कहा मुझे लगता है कि मैं उनके लिए खुश हूँ उन्हें ऐसा करके खुब पब्लिसिटी मिल गई है और अब तो आप लोग उनका नाम भी जानते हैं वेल तो ये थी कृती सानल से जुड़ी कुछ कॉन्ट्रोर्सीस इन पर आप हमें बताएं अपनी राएं तो अब्सके लेड़ी जो कुछ को ये आप इन अपनी जानते हैं